जय हिन दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त चेतन इस्पते चार्ट अकाउंटर आज का टोपिक स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको एक डिस्क्लेवर दे देना चाहता हूं कि आज के टोपिक में आज के वीडियो में कोई भी केंडिडेट कोई भी इलेक्शन के जो करना चाहिए तो देखते हैं कि मेरे रीजन्स क्या है और आपके रीजन्स क्या हो सकते हैं पहला रीजन है जैसा कि हम सब जानते हैं आज यहां यहां कि सिस्टम अब हर एक केंडिडेट को वोड कर सकते हो according to your preference किसी को 1 number, किसी को 2 number, किसी को 3 number या तो जितने candidate आप सभी को vote कर सकते हैं तो आपका जो vote होगा, आपका जो best preference होगा वो सभी के लिए deciding factor बन सकता है दूसरी चीज़ सपोस्ट करो 100% में से 50% voting होती है 50% voting नहीं होती है और वो 50% में से majority यानि कि 50 का भी 50% या 51% यानि कि overall 26% people जिसे vote करेंगे उसके representative council में बेटेंगे यानि कि 74% जो लोग यानि कि 50% जो लोग vote नहीं कर रहे है और 24% जिसने vote किये ऐसे मिला कर 74% लोगों के representative वहाँ नहीं होंगे तो सोचिए वो आप पर भी कितना effect करेगा the result affects you तो जितना maximum voting होगा result बहुत अलग होगा deciding factor होगा और वो result आपके उपर भी affect करेगा तीसरा reason है you have a better chance of being satisfied with the result अगर आपने जिसे vote किया है वो person council में बेठे है तो आप भी satisfied रहोगी नहीं यार जिसे मैंने vote किया है वो लोग उपर बेठे है चोथा reason है there are many interesting and new candidates इस बार काफी interesting और नए candidates भी है अगर जितने भी candidates है सहे central council के हो या regional council के हो आपको उगर उनके bio data profile देखनी है तो आप देख सकते हो ICI की जो website है वहाँ पर आप अपना पूलिंग बुद का जो address देखोगे वहाँ पर नीचे एक link दी होगी वहाँ पर जाकर आप सारे candidates का bio data profile देख सकते हो उनके date of birth, membership number, कौनसी company में director है, कौनसी firm में partner है, proprietor है status क्या है, उनका rank क्या है, other academic qualifications क्या है, सब कुछ आपको वहाँ मिले तो काफी सारे new candidates भी हैं और interesting candidates भी हैं तो ये एक reason है अगला reason है, chain reaction, increase, water, turn out अगर आप vote करते हों, तो दूसरे member पर वो क्या effect करें, दूसरे member पर वो तू effect कर सकता है पहला उसे encourage करेगा, या तो उसे guilt महसूस करवाए, और दोनों ही case में, दोनों ही case में वो person vote करने जाएगा, अगर वो encourage होता है तो वो कहेगा, क्या बात करता है भाई, अगर तू vote कर क्या है, तो मैं भी vote कर क्या होंगा, encourage होगा, अगर वो guilt महसूस करता है, तो कहेगा, क्या बात करता है, तू vote कर क्या है, मेरा बाकी है, अगर आट time नहीं निकाल भाय हो, मैं कल 8 December को जा कर वोट करके आऊँगा, तो दोनों case में, अगर आप वोट करते हो, तो आपके आजबाजवाले, या आपके जो CA है, आजबाजवा 6 और सबसे बड़ा reason, if you don't vote, others will make the decision for you, जैसे में first reason में आपको calculation बताया था, अगर आप वोट नहीं करते हो, आप 50% वाले जो category में रहते हो, जो वोट नहीं कर रहे है, उस category में रहते हो, तो जो 50% लोग वोट कर रहे है, उसमें से भी 50%, यानि कि 51%, यानि कि 26% overall, जो लोग व representative है, वो आपके लिए decision में बनाएंगे, तो देखिए, बहुत, बहुत ही difference करेगा, अगर आप वोट करते हो, हो सकता है 100%, जो person council में बेठेंगे, वो अलग हो सकते हो, हो सकता है, 100% नहीं, लेकिन कुछ परसेंट का तो difference हो सकता है, या तो नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर आप वोट नहीं करते हो, तो दूसरे लोग आपके लिए decision बना के छोड़ दे, कि भाई यही आपके और हम सब के representative रहने वाले हैं, 7, last but not least, it's kind of our duty, अगर हम कोई चीज पर हक जमाना चाहते हैं, या हक महसूस करते हैं, जैसे हम कहते हैं, जैसे हम कहते हैं, कि हमारा हक या हमारा representative का हम question पूछे, तो सर सिक्के की दो बाजू होती है, अगर आप कोई चीज पर हक जमाना चाहते हो, तो दूसरी बाजू यह है कि हमारी उसकी परती कुछ duty भी है, अगर हमारा हक है, किसी को question पूछना तो यह हमारी duty भी है, कि हम vote करें, अगर vote करना हमारा हक है, तो duty भी है सर, तो साथ डिसेंबर के साथ, reason मैंने बता है, आठवा reason आपको खुद को डूढ़ना है, कि इसके अलावा, आठवा reason क्या हो सक I hope दोस्तों, आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज सबके साथ share कीजिए, अगर आप चैनल का प्लत सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, thank you for watching दोस्तों, जाए हिंग जाए भारत